या देवी सर्वभूतेषु शक्ति रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। आप सभी को Chaitra Navrtari की हार्दिक शुभकामनाएं। नमस्तुभ्यम। आप देख रहे हैं Capital TV, मैं हूं आपके साथ अरुण कुमार। हमारा खास कार्यक्रम थर्ड आई देख रहे हैं आप। आज से पावन पवित्र नवरात्र का आरंभ हो चुका है। Hindu कैलेंडर के चैत माह के शुक्ल पक्ष की प्रथमा तिथि से शुरू होकर यह उत्सव पूरे देश में नौ दिनों तक मनाया जाता है, जिसे पूरे देश के Hindu वर्ग मनाते हैं। कई राज्यों में इस तिथि को नौ वर्ष के तौर पर मनाया जाता है, जैसे कर्नाटक में Ugadi त्योहार मनाया जाता है, जो नौ वर्ष के तौर पर वहां मनाया जाता है। लेकिन इस बार का ये नवरात्रि खास है, विशेष है, खासकर कर्नाटक के लिए, क्योंकि साल 2022 का ये दिन, साल 2022 की ये नवरात्रि एक नया इतिहास रचेगी। ये Ugadi पर्व एक नया अध्याय लिखेगा, क्योंकि इस दिन हिंदुओं ने एक क्रांति का रूप दे दिया है। 31 मार्च को हमने थर्ड आई कार्यक्रम किया था, उसी में एक नई और बड़ी अपडेट है। अपडेट ये है कि कर्नाटक में हिंदुओं ने आर्थिक जिहाद यानी Economic jihad के खिलाफ एक बिगुल फूंक दिया है, एक नई क्रांति का आगाज किया है। कर्नाटक में स्कूल कॉलेजों में बुर्का हिजाब बैन के बाद अब Halal meat की बिक्री पर प्रतिबंध लगाने की मांग हो रही है। विभिन्न Hindu संगठनों ने राज्य में मुस्लिम व्यापारियों से हलाल मांस खरीदने का बहिष्कार किया है। इसके साथ ही इन दुकानों के साइन बोर्ड पर से हलाल प्रमाणन को भी हटाने की मांग की गई है। Hindu जागृति समिति, श्री राम सेना, बजरंग दल समेत आठ समूहों ने हिंदुओं से हलाल मांस नहीं खरीदने का आग्रह किया है। इन हिंदुवादी संगठनों का कहना है कि हलाल की जगह झटका नामक Hindu पारंपरिक पद्धति के अनुसार काटा गया मांस ही हिंदुओं को खरीदना चाहिए। इस संबंध में Hindu संगठन के एक संघ ने राज्य में होसा तड़ाकू उत्सव के दौरान लोगों से हलाल मांस का बहिष्कार करने की अपील की है। Hindu संगठनों ने हलाल को मुस्लिम द्वारा देश की वित्तीय संपत्ति पर नियंत्रण करने की साजिश बताते हुए कहा, इस्लामी संगठन देश में एक समानांतर वित्तीय प्रणाली बनाने की कोशिश कर रहे हैं। यह देश की सुरक्षा के लिए खतरा है। जब खाद्य प्रमाणन के लिए एफएसएसएआई और एफडीए जैसी सरकारी प्रमाणन एजेंसियां हैं, तो धर्म के आधार पर प्रमाणन की क्या आवश्यकता है। हलाल प्रमाणीकरण धर्मनिरपेक्षता और पारंपरिक कसाई और मांस व्यापारियों के साथ घोर अन्याय है। Hindu जागृति समिति के सदस्यों का कहना है कि बेंगलुरु के विजयनगर में उन तीन दुकानों से साइन बोर्ड हटा दिए गए हैं जिन पर लिखा था यहां हलाल उपलब्ध है।
वहीं बेंगलुरु के बाहरी इलाके नेलामंगला में केवल Hindu रेस्तरां में खाएं के बैनर लगाए गए हैं। इससे पहले यानी 30 मार्च 2022 को कर्नाटक के मुख्यमंत्री Basavaraj Bommai ने कहा था, Halal meat को लेकर उठाई जा रही गंभीर आपत्तियों पर राज्य सरकार विचार करेगी। उन्होंने कहा कि कई दक्षिणपंथी समूहों ने Halal मांस के बहिष्कार की अपील की है। सरकार इस मसले पर अपना रुख बाद में स्पष्ट करेगी। मुख्यमंत्री बसवराज ने कहा, Halal meat का मुद्दा अभी शुरू हुआ है, इसका संपूर्ण अध्ययन करना होगा। अब आप इस बात को समझिए कि सीएम बोम्मई इशारा क्या कर रहे हैं। उनका कहना है कि जब समाज इस Halal meat का बहिष्कार करेगा तो नियम बनाना सरकार की मजबूरी हो जाएगी। और आप हिंदुओं से आग्रह है कि इस क्रांति को आगे बढ़ाएं, इस क्रांति पर बल दें, ताकि ये जो वित्तीय एक समानांतर स्थिति खड़ा होना चाह रही है उस पर रोक लग सके। अब आपको यहां बताते हैं कि आखिर ऐसा करना हिंदुओं के लिए क्यों जरूरी है। पहली बात तो ये, किसी जीव की हत्या उचित नहीं है, लेकिन भारत सभ्यता, संस्कृति और परंपराओं का देश रहा है, जहां बलि प्रथा रही है और नवरात्र में लगभग हर राज्य में किसी न किसी रूप में बलि दी जाती है। इसके लिए Hindu परिवार मुस्लिमों से पशुओं की खरीदारी करते हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि ये पशु कलमा पढ़कर आपको बेचे जाते हैं, यानी वे पहले ही अपने खुदा को इसे समर्पित कर चुके होते हैं, चढ़ा चुके होते हैं, उसके बाद आपको बेचते हैं और आप उस जूठी वस्तु को अपने ईश्वर को चढ़ाते हैं। इसके बाद बात करते हैं Halal meat की, तो हिंदुस्तान में मीट का कारोबार लाखों करोड़ों रुपए का है, जिस पर सबसे ज्यादा मुस्लिम संगठन और मुस्लिमों का वर्चस्व है। आपके आसपास की कई दुकानें हैं जहां Halal meat का बोर्ड लगाया हुआ है। अब आपसे आग्रह है कि आप इसे न खरीदें। पहली बार Hindu संगठन किसी अच्छे काम के लिए कदम आगे बढ़ा रहे हैं, आप उनका साथ दें। इसी के साथ जो लोग मांसाहारी हैं या जो Hindu मीट का बिजनेस करते हैं या करना चाहते हैं, आप उनकी मदद करें। इससे किसी Hindu परिवार को दो वक्त की रोटी मिल जाएगी और इस क्रांति को बहुत बड़ा बल मिलेगा। अब बात करते हैं दूसरे खबर की। राज्यसभा में पहली बार भारतीय जनता पार्टी ने सदस्यों की संख्या के हिसाब से 100 का आंकड़ा पार कर लिया है। असम, Tripura और Nagaland की चारों राज्यसभा सीटें BJP और उसके एक सहयोगी दल ने जीत ली है। इसे एनडीए की ऐतिहासिक जीत माना जा रहा है। वहीं Congress के लिए ऐसा पहली बार हो रहा है कि पूर्वोत्तर से राज्यसभा में कोई भी उसका सदस्य प्रतिनिधित्व नहीं करेगा। असम, Tripura और Nagaland की चारों राज्यसभा सीटें जीतने के बाद राज्यसभा में BJP सदस्यों की संख्या बढ़कर 101 हो गई है। उन्नीस के बाद यह पहला मौका है जब किसी पार्टी के 100 से ज्यादा लोग राज्यसभा में मौजूद होंगे। BJP ने Tripura की सीट तो अपने बलबूते जीती है। असम की दो सीटों पर हुए राज्यसभा चुनाव में पहली सीट पर BJP ने जीता, जबकि दूसरी सीट उसकी सहयोगी यूपीपीएल जीती है। असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा ने ट्वीट कर बताया कि भाजपा और उसकी सहयोगी यूनाइटेड पीपुल्स पार्टी लिबरल ने राज्यसभा की एक एक सीटें जीत ली हैं। उन्होंने कहा कि भाजपा प्रत्याशी ने 11 जबकि यूपीपीएल के प्रत्याशी ने 9 वोटों से जीत दर्ज की। भाजपा उम्मीदवार पवित्रा मार्गेरिटा को 46 वोट मिले, जबकि यूपीपीएलए के उम्मीदवार रंगवरा नारजेरी को 44 वोट मिले। Congress उम्मीदवार रिपुन बोरा को 35 वोट मिले थे, उनका एक वोट रद्द कर दिया गया। ऐसा पहली बार हुआ जब असम में Congress का कोई भी राज्यसभा सांसद नहीं होगा। Congress ने असम में राज्यसभा की एक सीट BJP के हाथों गंवा दी। संसद के उच्च सदन की दो सीटों के लिए वोटिंग हुई थी। एक अन्य सीट पर BJP ने निर्विरोध जीत हासिल की। दरअसल Congress की अगुवाई वाले विपक्ष के उम्मीदवार की वोटों की गिनती कम हो गई, क्योंकि Congress ने अपने एक विधायक को बैलेट पेपर पर एक के बजाय एक लिख दिया, यानी जो अंक में एक लिखना था उसे अक्षर में एक लिख दिया, जिस वजह से Congress का वोट रद्द हो गया। अब आप, आप इस पूरे गणित को समझिए। असल में विधायकों के वोट के जरिए राज्यसभा के सांसद चुने जाते हैं। इस पर किसी दिन एक विधिवत वीडियो बनाऊंगा कि राज्यसभा सांसद कैसे चुने जाते हैं। लेकिन अभी फिलहाल ये बता दें कि असम में दो सीटें हैं राज्यसभा की और दोनों सीटें BJP और उसके सहयोगी पार्टी के खाते में आ गई। लेकिन कैसे हुआ ये कि जो कुल वोट पड़ते हैं उस हिसाब से Congress ने जो वोटिंग की वो गलत कर दी। अंक में लिखना था एक और अक्षर में लिख दिया एक। ये आपको लगेगा या किसी को भी लगेगा कि यह गलती है। दरअसल ये गलती नहीं है, ये जानबूझकर की गई गलती है। जो Congress BJP पर आरोप लगाती है, ईवीएम पर आरोप लगाती है कि ईवीएम गड़बड़ है साहब, BJP गलत कर रही है साहब, वो अपने विधायक और अपने सांसदों पर कभी भी कंट्रोल नहीं कर पाई। उसके विधायक जब मर्जी जहां मर्जी बिक जाते हैं। और ऐसे सिचुएशन में Sonia Gandhi, Rahul Gandhi और प्रियंका गांधी को एक बोर्ड बनाकर घूमना चाहिए कि ये पार्टी बिकाऊ है, Congress के विधायक बिकाऊ हैं, जहां पैसा मिला नहीं कि वहीं बिक गए। वो पार्टी के लिए नहीं बल्कि पैसे के लिए जीते हैं। और सच्चाई तो ये है कि इन विधायकों ने ये बात सीखा भी अपने पार्टी से ही है, अपने पार्टी के आला कमान से ही है, क्योंकि ऊपर जो चीजें होती हैं वही नीचे अनुसरण किया जाता है। और यही बात यहां भी लागू हुई असम में। हेमंत बिस्वा शर्मा पूरे प्रकरण में ट्वीट करते हैं और बताते हैं कि BJP ने दोनों सीटें जीत ली। ऐसा पहली बार होगा कि Congress का पूर्वोत्तर राज्यों से, यानी पूर्वोत्तर में जो सात राज्य हैं वहां से कोई भी Rajya Sabha में प्रतिनिधित्व नहीं करेगा। और अब BJP और उसके सहयोगी पार्टियों के पास Rajya Sabha में 101 सीटें हो गईं। यानी अब आप पूरे मसले को समझिए, लोकसभा में पूर्ण बहुमत है और अब Rajya Sabha में भी पूर्ण बहुमत, यानी कोई भी बिल पास होने में अब कोई खास व्यवधान नहीं रह जाएगा। जब मोदी सरकार चाहेगी, जो बिल चाहेगी वो पास करा सकती है। और वही बात Congress के पास लोकसभा में तो 2014 से ही विपक्ष का कोई नेता नहीं है, Rajya Sabha में थे, लेकिन अब Rajya Sabha में भी विपक्ष का नेता शायद ही कोई बचेगा। कारण यह है कि यहां इनकी सीटें बहुत कम हो गई और इसके जिम्मेदार ईवीएम नहीं है, BJP नहीं है, बल्कि इनके खुद के विधायक हैं जो वोट तो देते हैं लेकिन बहुत चालाकी से गलती कर देते हैं ताकि उनका वोट ही रद्द हो जाए, और जब रद्द हो गया तो वो काउंट नहीं होगा, काउंट नहीं होगा तो BJP को ज्यादा वोट मिले हैं, वो जीत जाएगी। और ये पूरा गेम होता है। एक सवाल यहां और होगा, आप या कोई भी कह सकता है कि यह खरीद फरोख्त क्यों? तो यहां बात एक और है कि जब कोई बिकने के लिए तैयार होता है तभी उसका खरीदार होता है। अगर हम बिके ही नहीं तो फिर किसी की हिम्मत नहीं है कि मुझे खरीद लेगा। और ये बात Congress को, Congress आला कमान को, Sonia Gandhi को, Rahul Gandhi को खुद सीखना चाहिए, अपने विधायकों और सांसदों को सिखाना चाहिए। ये कोई पहली बार नहीं हुआ है। इतिहास की बात कर लें, हाल फिलहाल के दिनों में सरकार बनाती है Congress, बहुमत आता है Congress को और सरकार बना देती है BJP. सरकार बनाती है Congress, पुनः कुछ दिन बाद गिर जाती है और पुनः BJP वहां सत्ता में आ जाती है। मध्य प्रदेश इसका सबसे बड़ा उदाहरण रहा, गोवा बहुत बड़ा उदाहरण रहा। इसके विधायक सांसद वो पैसे के लालच में जहां तहां छिटक जाते हैं। तो Sonia Gandhi और Rahul Gandhi को सीधे तौर पर अब कह देना चाहिए कि Congress बिकाऊ पार्टी हो चुकी है। आज के थर्ड आई में इतना ही। कल फिर मिलूंगा किसी नए विषय और शोध के साथ। तब तक के लिए विदा।